शिक्षा विभाग ने बच्चों की समस्याओं को जानने और उनको दूर करने के लिए नई पहल की है। इसमें बच्चों को घर से स्कूल जाने और लौटने के दौरान होने वाले खतरों से किस तरह बचना है वो सिखाया जाएगा। लड़कियों को आत्मरक्षा का परीक्षण दिया जाएगा। स्कूली स्तर पर बच्चों से स्कूल आने और वापस घर लौटने के दौरान होने वाली परेशानी के बारे में जानकारी लेगा, फिर उसकी समस्याओं का समाधान किया जाएगा। बता दें कि बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक ने पत्र जारी कर आदेश दिया है। स्कूली बच्चों के साथ अप्रिय घटना का शिकार होने से बचने के लिए यह पहल जारी की गई है। इस पहल का नाम एच टू एच यानी खतरों से बचाव होगा। इसमें विद्यालय के सभी वर्गों के बच्चों को सम्मिलित किया जाएगा। प्रत्येक विद्यालय में 10 से 15 बच्चों का समूह बनाया जाएगा। उसमें यह फीडबैक लिया जाएगा कि उन्हें स्कूल आने में किस तरह की परेशानियां होती हैं। प्रत्येक 15 दिन पर छात्रों का समूह बदल जाएगा ताकि सभी इसमें शामिल हो सकें। बच्चों को रास्ते में होने वाली परेशानियों को शिक्षक चिन्हित करेंगे, फिर इसका समाधान करेंगे। शिक्षक अभिभावक गोष्ठी में छात्रों की समस्याओं पर चर्चा की जाएगी, फिर उन परेशानियों को दूर कर दिशा में पहल किए जाएंगे। इस अभियान में विद्यालय के आसपास के जनप्रतिनिधि और पुलिस पदाधिकारी को भी शामिल करने का निर्देश दिया गया है। अभिभावकों को भी जागरूक किया जाएगा। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के अनुसार प्रत्येक कक्षा में दो बच्चों को बोल प्रेरक बनाया जाएगा। साथ ही बच्चों को सुरक्षित शनिवार के तहत अब जीवन रक्षा जैसे सीपीआर देना और हार्ट अटैक आने पर क्या करना है, लड़कियों को आत्मरक्षा, गुड टच, बैड टच आदि के बारे में जानकारी दी जाएगी। प्रत्येक विद्यालय के नोडल शिक्षकों को परीक्षण दिया जाना है। जिले में सभी स्कूल में इसे लागू किया जा रहा है। बता दें कि इसकी मॉनिटरिंग भी होगी। साथ ही बच्चों की परेशानी समझकर उन्हें दूर करने में शिक्षा विभाग हर संभव मदद करेगा।